हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताने वाला हूँ कुछ hidden way to clear browser cache instantly in a Google Chrome.
तो मेरा नाम है रौनक और आप देख रहे हैं मेरी चैनल Tech Mania. चलिए दोस्तों शुरू करते हैं।
तो उससे पहले मैं आपको ये बताऊँ कि आप कैसे इसको क्लियर कर सकते हैं अपने Google Chrome से। तो पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि कैच होता क्या है। तो कैच एक छोटी सी फाइल होती है जो भी हम किसी भी वेबसाइट पे विज़िट करते हैं तो इस कैच में आपको उस वेबसाइट के कुछ डॉक्यूमेंट्स मिल जाते हैं, जैसे कि एच टी एम एल फाइल मिल जाती है, आपको जावास्क्रिप्ट उसकी मिल जाती है, और जो भी हम इमेजेस और आइकन्स देखते हैं वो इस कैच फाइल में अपने कंप्यूटर में स्टोर हो जाते हैं। तो इससे क्या होता है कि अगर हम कभी भी उस वेबसाइट को रीलोड करते हैं, मतलब कि कभी भी आपने उस वेबसाइट को अगेन उसको विज़िट किया, तो उससे क्या होता है कि जो भी हमारे कंप्यूटर में कैच फाइल सेव होती है वो फर्स्ट लोड हो जाती है और जो भी अपडेट फाइल्स है वो सर्वर से लाके आपको ब्राउज़र यहाँ पे डिस्प्ले कर देता है। तो इससे क्या होता है कि हमारा टाइम भी बच जाता है और हमारा डेटा भी इतना कुछ यूज़ नहीं होता। तो इस कैच को हम कैसे क्लीन कर सकते हैं इसके बारे में आज मैं आपको बताने वाला हूँ। तो पहले तो आपको पता ही होगा कि नॉर्मली हम सेटिंग में जाके कैच क्लियर कर देते हैं, लेकिन यहाँ पे मैं कुछ हिडन ट्रिक है जो आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। तो पहले तो आपने किसी भी वेबसाइट ओपन कर ली अपने chrome ब्राउज़र में, जैसे कि मैंने यहाँ पे यूट्यूब शुरू किया है। सो आपको जो भी वेबसाइट के कैच को आपको रिमूव करना है तो आप पहले उस वेबसाइट को अपने chrome ब्राउज़र में ओपन कर दीजिए। बाद में आपको क्लिक करना है F12 की पे, जैसे कि मैं यहाँ पे करता हूँ F12 की। तो F12 की प्रेस करने के बाद यहाँ पे आपको राइट हैंड साइड कुछ दिखाई दे रहा है, इसको कहते हैं देव टूल। तो इसमें आपको कुछ करना नहीं है। अब मैं आपको बताता हूँ कि आपको वो हिडन ट्रिक कहाँ पे दिखाई देगी। तो यहाँ पे जो रीलोड का ऑप्शन है वहाँ पे आप कर्सर ले जाइए और उसके बाद यहाँ पे आपको माउस की राइट क्लिक करनी है। तो आपको तीन ऑप्शन मिल जाते हैं, normal reload, hard reload and empty cache and hard reload. तो इसमें क्या होता है, मैं आपको इस तीनों के तीनों रीलोड के बारे में बताता हूँ। तो पहले हमें देखना है कि नॉर्मल रीलोड में क्या होता है। तो नॉर्मल रीलोड में ये सिर्फ हम जो नॉर्मली बिना देव टूल के आप किसी भी वेबसाइट को रीलोड करते हैं, यहाँ पे रीलोड बटन पे क्लिक करके, तो ऐसा ही कुछ यहाँ पे नॉर्मल रीलोड में होता है। तो ये कुछ इतना खास करता नहीं है। इसमें क्या होता है कि जो भी हम वेबसाइट को विजिट करते हैं, अगर आपके कंप्यूटर में उसका कैच फाइल होगी तो वो वहाँ से लाके रीलोड कर देगा और जो भी अपडेट फाइल होगी वो सर्वर से लाके आपके ब्राउज़र में रीलोड कर देगा। तो इसमें नॉर्मल काम होता है, जो भी हम यहाँ पे नॉर्मली किसी भी वेबसाइट को रीलोड करते हैं वैसे ही। अब मैं आपको बताता हूँ हार्ड रीलोड के बारे में। इसमें क्या होता है कि जो भी हमारे कंप्यूटर में कैच फाइल सेव है इसको ये इग्नोर कर देता है। मतलब कि जो भी कैच फाइल है उसको आपको यहाँ पे रीलोड करने को नहीं बोलेगा। ये जब भी हम इसको हार्ड रीलोड करते हैं किसी भी वेबसाइट को, तो वो सारा का सारा डेटा सर्वर से लाके again new website, new fresh website आपको यहाँ पे लोड करके दिखाएगा। तो इससे क्या होता है कि जो भी हमारा कैच है वो यूज़ नहीं होता और आपको पूरी की पूरी वेबसाइट फिर से आपको मिल जाती है। ये एक बेस्ट तरीका नहीं है। बेस्ट तरीका है आखिरी वाला जो मैं आपको बताता हूँ, ये है empty cache and hard reload. तो इसमें क्या होता है कि बेसिकली यहाँ पे आप क्लिक करोगे तो क्या होगा कि हमारे जो भी वेबसाइट के कैच हमारे कंप्यूटर में सेव है वो सारे क्लीन हो जाएंगे और अगेन आपको सारे का सारा डेटा वहाँ से सर्वर से लाके यहाँ पे आपको लोड कराएगा और वो सारा कैच हमारे लैपटॉप में सेव होगा। तो ये क्या करता है कि हमारी जो भी कैच ने हमारी स्पेस रखी हुई है वो सारी की सारी ये क्लीन कर देगा और फिर से नई वेबसाइट रीलोड करेगा। तो ये एक अच्छे तरीका है क्लीन करने के लिए कैच को। तो ये तीन तरीके हैं, तो आप देख सकते हैं आपको कौन सा यूज़ करना, आपको कौन सा अच्छा लगा वो। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए और प्लीज़ गाइस इस वीडियो के नीचे आपको एक लाल कलर का सब्सक्राइब का बटन मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके आप मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और उसके साथ आपको एक बेल आइकन दिखाई देगा, उसको उस पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल जाए जब भी कोई भी नया वीडियो डालूँ तब। तो thank you दोस्तों।